नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? ठीक हैं? आज हम बताएंगे आपको काले जो गीदड़ होता है उसका नाखून। प्यारे दर्शकों, काला जो गीदड़ होता है ये एक नहीं, लगभग आप देखेंगे कि 150 गीदड़ जब पैदा होते हैं उनमें कोई एक आध ब्लैक यानी ब्लैक वो जैकाल जिसे बोलते हैं गीदड़, सियार भी बोलते हैं, ये पैदा होता है। क्या आप जानते हैं कि जो बड़े बड़े तांत्रिक, बड़े बड़े मांत्रिक, बड़े बड़े जो अघोरी लाइन के जो व्यक्ति होते हैं, जिस कार्य को करने में उनके पसीने तक आ जाते हैं, वो काम मैं बताऊंगा वो कौन सा काम है, वो इस नाखून से हो जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बहुत वीडियो को लंबी ना करते हुए मैं बताता हूं। काला गीदड़, गीदड़ का नाखून अगर आपको कहीं से प्राप्त हो जाए तो ये नाखून को, चूंकि ये डॉग फैमिली का है और डॉग फैमिली का कोई भी मंत्र तंत्र अगर आप किसी भी, वो गीदड़ हुआ या भेड़िया हुआ या लकड़बग्घा हुआ, इनके कभी भी कोई भी तांत्रिक क्रिया करें तो इसमें भैरव जी का बीज मंत्रों से ही इसको संपुटित करके सिद्ध किया जाता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि गीदड़ जो नाखून है ये कहीं से प्राप्त हो जाए, किसी भी अमावस्या को इसको 1100 बार बीज मंत्रों से एक्टिवेट करके, यानी इसको जागृत करके इस नाखून को तांबे की ताबीज में या त्रिलोह की ताबीज में जो व्यक्ति धारण करता है, शत्रु आपका कितना भी बड़ा बलवान हो, एकदम समझिए वो कितना भी तंत्र मंत्र जादू टोना आपके ऊपर करेगा, सब निष्फल जाएगा। और अगर पहले से किया गया है, आप देखेंगे वो तत्काल ही उसकी शक्ति समाप्त हो जाएगी जो तंत्र की पावर आपके ऊपर की गई है। ये बहुत ही अद्भुत है। आप प्रयास करिए, अगर कहीं से मिलता है तो इसे ज़रूर मंगाइए और मंगाने के बाद इसको यूज करिए, आप दंग रह जाएंगे और कहेंगे कि गुरुजी इसी काम के लिए तो मैं बहुत बड़े बड़े अनुष्ठान कराया, कई बाबाओं के पास गया, किसी ने क्या बताया, किसी ने क्या बताया, लेकिन ये छोटी सी चीज़ है, सिर्फ आपको अमावस्या को सिद्ध करके पहन लेना है, फिर आप देखेंगे इसका बड़ा चमत्कार। जय माता की।